हमारे पुराण और महापारत में बतायागा है कि हमें जमीन पर बैठ करी बोजन करना चाहिए आज हम इसके पीछे का साइंटिफिक रिजन जानेंग जब हम जमीन पर क्रोस लेक करके बैठते हैं उसे सुखासन या अर्धपदमासन कहा जाता है जब कोई भोजन के सामने इस मुद्रा में बैठता है तो स्वचाली त्रोप से आपके मस्तिस्कों को पाचन के लिए तैयार होने का संकेत देता है जब हम जमीन पर बैटते हैं तो खाने के लिए हमें थोड़ा आगे की वर जुकना पड़ता है और निगलने के लिए शुरुवाती पोजीशन में आना पड़ता है अईसे लगा तारा आगे पीछे होने के कारण हमारी पेटी मानंस्लीशिया सक्री हो जाती है और पेट में एसिड का स्त्राव बढ़ जाता है जिससे बुजन पचाना आसान हो जाता है और कब्ज मोटा पा ऐसे डिटी जैसे पेट की बिमारी नहीं होता है और आजकल के लोग बहुत साथ पैसे खर्च करके डाइनिंग टेबल ले आते हैं वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरू करें